जय हिंद दोस्तों। तो हम लोग देख रहे हैं polity question, जो कि ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और चलिए इस वीडियो में हम देखते हैं कि आगे क्या-क्या क्वेश्चन है। और हाँ, एक और बात कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए देखते हैं आगे वीडियो ये क्वेश्चन क्या-क्या है इस वीडियो में। क्वेश्चन पहला कह रहा है कि निम्नलिखित तीन प्रकार के संकटों में से राष्ट्रपति ने किसकी घोषणा सबसे अधिक की है? ऑप्शन है राष्ट्रीय संकट, संवैधानिक संकट, वित्तीय संकट या फिर सभी प्रकार के संकटों की घोषणा एक समान की गई है। तो सबसे अधिक बार जो घोषणा किया गया है वो संवैधानिक संकट का किया गया। किसके? संवैधानिक संकट का किया गया है। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का उत्तर। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन क्या है आगे। आगे है कि राष्ट्रपति राज्य में संवैधानिक संकट की घोषणा कौन कर सकता है? नहीं नहीं, राष्ट्रपति राज्य में संवैधानिक संकट की घोषणा कब कर सकता है? यहाँ पे कब हो जाएगा। ऑप्शन है केवल केवल केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर कर सकता है। ऑप्शन बी है केवल राज्यपाल की सिफारिश पर कर सकता है। ऑप्शन सी है केवल राज्य की मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर कर सकता है। ऑप्शन डी है कि यदि वह संतुष्ट हो कि ऐसी परिस्थितियों में राज्य सरकार को संविधान के अनुसार चलाना संभव नहीं है। राष्ट्रपति राज्य में संवैधानिक संकट की घोषणा कब कर सकता है? तो वो तब कर सकता है जब वह संतुष्ट हो कि ऐसी परिस्थितियों में राज्य सरकार को संविधान के अनुसार चलाना संभव नहीं है, तब जो है राष्ट्रपति राज्य में संवैधानिक संकट की घोषणा कर सकता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है कि यदि राज्य राज्य केंद्र सरकार के आदेशों का पालन नहीं करे तो राष्ट्रपति क्या कर सकता है? ऑप्शन है राष्ट्रपति घोषणा कर सकता है कि राज्य का संवैधानिक तंत्र टूट गया है तथा राज्य का शासन अपने हाथ में ले सकता है। ऑप्शन बी है कि आदेशों का पालन कराने के लिए सुरक्षित पुलिस भेज सकता है। ऑप्शन सी है कि राज्य विधानसभा को भंग कर सकता है तथा नए चुनाव करा सकता है। और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। यदि राज्य केंद्र सरकार के आदेशों का पालन नहीं करते हैं तो राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं? तो राष्ट्रपति के द्वारा जो है वो राज्य के संवैधानिक तंत्र टूट गया है और तथा राज्य का शासन अपने हाथ में ले सकता है। यानी हमारा ऑप्शन नंबर ए हमारा जो है सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है कि संसद द्वारा राष्ट्रीय संकट का अनुमोदन करने का समय सीमा क्या है? एक मास, दो मास, तीन मास या छः मास?
संसद द्वारा राष्ट्रीय संकट का अनुमोदन करने की सीमा होती है तीस दिन। कितना होता है? तीस दिन होती है, यानी एक मास, यानी तीस दिन कहने का मतलब एक मास। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है, निम्न पदाधिकारियों में से किस अधिकारी की नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता है? क्वेश्चन में है कि राष्ट्रपति नहीं करता है। ऑप्शन देखिए, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, ऑप्शन बी है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, ऑप्शन सी है कि जिला तथा सेशन कोर्ट के न्यायाधीश, ऑप्शन डी है कि भारत का महान्यायवादी। इनमें से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा नहीं किया जाता है? तो वो किसकी नहीं किया जाता? जिला तथा सेशन कोर्ट के न्यायाधीश को नहीं किया जाता है। जिला तथा सेशन कोर्ट के न्यायाधीश को राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति नहीं की जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ा जाए। आगे क्वेश्चन के निम्न में से कौन सी आपातकालीन स्थिति में, निम्न में से कौन सी आपातकालीन स्थिति की घोषणा राष्ट्रपति स्वयं कर सकता है? ऑप्शन है बाह्य आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह के फलस्वरूप उत्पन्न होने वाली आपातकालीन स्थिति में, या फिर राज्य में संवैधानिक व्यवस्था के विफल होने के फलस्वरूप उत्पन्न होने वाली आपातकालीन स्थिति में। ऑप्शन सी है कि देश की आर्थिक व्यवस्था बिगड़ जाने अथवा, आगे तो कुछ नहीं है, अच्छा आगे ये होगा, आगे यानी देश की आर्थिक व्यवस्था बिगड़ जाने अथवा उसकी साख को खतरा उत्पन्न होने की स्थिति में। और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन सी को मैं एक बार दोबारा बता देता हूँ। ऑप्शन सी कहता है कि देश की आर्थिक व्यवस्था बिगड़ जाने अथवा उसकी साख को खतरा उत्पन्न होने की स्थिति में। तो इन चारों में से कौन सा उत्तर सही हो जाएगा? ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन ए है कि बाह्य आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह के फलस्वरूप उत्पन्न होने वाली आपातकालीन स्थिति में कर सकता है क्या? नहीं। इसके द्वारा जो है पहले जो है वो राष्ट्रमंडल से राष्ट्रमंडल राष्ट्रमंडल के द्वारा जो है परमिशन लेना पड़ेगा, उसके बावजूद ही ये राष्ट्रपति के द्वारा ये लगाया जा सकता है, आपातकालीन स्थिति लगाया जा सकता है। देखिए क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन सी आपातकालीन स्थिति की घोषणा राष्ट्रपति द्वारा स्वयं कर सकता है? तो ऑप्शन नंबर ए ये भी गलत है, ऑप्शन नंबर बी जो है ये भी गलत है और सी भी गलत है। ऑप्शन नंबर जो डी हमारा सही हो जाएगा, यानी इनमें से ऑप्शन नंबर डी है कि इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि राष्ट्रपति को निम्न में से कौन सी वित्तीय शक्तियाँ प्राप्त है? ऑप्शन है केवल वित्तीय विधेयक केवल राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही प्रस्तुत किए जा सकते हैं, या फिर राष्ट्रपति भारत की आकस्मिक निधि में से पैसा उधार दे सकता है, या फिर केंद्र सरकार व राज्य सरकार के मध्य करों के बंटवारे के लिए राष्ट्रपति वित्तीय आयोग नियुक्त कर सकता है। ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। इनमें से कौन सी वित्तीय शक्ति राष्ट्रपति को प्राप्त है, ये हमारा क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ये सभी जो है ये वित्तीय शक्ति प्राप्त है राष्ट्रपति को, यानी संसद विधि संसद जो है विधि वित्तीय विधेयक केवल राष्ट्रपति को की पूर्व अनुमति से प्रस्तुत किए जा सकते हैं। ऑप्शन बी राष्ट्रपति भारत के आकस्मिक निधि से पैसा उधार दे सकता है, ये भी प्राप्त है। ऑप्शन सी केंद्र सरकार राज्य सरकार के मध्य करों के बंटवारे के लिए राष्ट्रपति वित्तीय आयोग की नियुक्ति कर सकता है। ये यानी ये तीनों जो है वो राष्ट्रपति को वित्तीय शक्तियाँ प्राप्त है। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी हमारा जो है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति को क्षमादान का अधिकार कौन है, किस किसको, यानी राष्ट्रपति को क्षमादान का अधिकार किसे है? देखिए कोर्ट मार्शल द्वारा दंडित सभी मामलों में प्राप्त है। ऑप्शन बी है कि सभी मामलों में जहां मृत्युदंड दिया गया है। ऑप्शन सी है कि संघीय तथा समवर्ती सूचियों में दिए गए विषयों में से संबंधित कानून का उल्लंघन करने वाले व्यक्तियों के संबंध से में प्राप्त है। ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी मामलों में, यानी कि राष्ट्रपति को क्षमा देने का अधिकार किसको है? तो ये सभी इन यानी सभी को जो है क्षमा देने का जो अधिकार है राष्ट्रपति को, यानी उपयुक्त सभी मामलों में जो है राष्ट्रपति जो है वो क्षमा कर सकते हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है आगे? आगे क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति को अध्यादेशों द्वारा कानून बनाने का अधिकार है। ऑप्शन है यदि संसद का अधिवेशन न चल रहा हो। ऑप्शन बी है वह कुछ विषयों पर संसद के अधिवेशन में होते हुए भी अध्यादेश जारी कर सकता है। ऑप्शन सी कह रहा है केवल समवर्ती सूची में दिए गए विषयों पर अध्यादेश जारी कर सकता है। ऑप्शन डी कहता है कि किन्हीं भी परिस्थितियों में अध्यादेश जारी नहीं कर सकता। तो राष्ट्रपति का अध्यादेश द्वारा कानून बनाने का अधिकार जो है, क्या यदि संसद का अधिवेशन न चल रहा हो तो राष्ट्रपति का अध्यादेश जारी किया जा सकता है। और राष्ट्रपति के अध्यादेश की बात किया जाए तो यह अनुच्छेद 123 में लिखा गया है।
चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन के आगे कि जब कोई विधेयक संसद द्वारा पारित किए जाने के पश्चात राष्ट्रपति के पास विचार हेतु भेजा जाता है तो वह ऑप्शन है इस पर कोई कार्रवाई न करे, ऑप्शन बी है विधेयक को संसद के पास पुनः विचार हेतु भेज सकता है, ऑप्शन सी है निम्न दोनों, और ऑप्शन डी है कि सभी गलत है। क्वेश्चन देखिए क्या है, जब कोई विधेयक संसद द्वारा पारित किए जाने के पश्चात राष्ट्रपति के पास विचार हेतु भेजा जाता है तो वह तो वह जो है इस पर कोई कार्यवाही न करे, ये भी सही है। विधेयक को संसद के पास पुनः विचार हेतु भेज सकता है, ये भी सही है। यानी हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्या है क्वेश्चन। राष्ट्रपति को राज्यसभा में कितने ऐसे व्यक्तियों को मनोनीत करने का अधिकार है जिन्होंने कला, साहित्य तथा समाज सेवा इत्यादि के क्षेत्र में विशिष्टता प्राप्त की है? दो, दस, बारह या इनमें से कोई नहीं। तो राष्ट्रपति के द्वारा जो है जो कला, साहित्य और समाज सेवा में विशिष्ट विशिष्ट प्राप्त है उनको, तो वो उनमें से जो है बारह को राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में मनोनीत किए जाते हैं, बारह सदस्यों को। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, राष्ट्रपति को राज्यसभा में कितने ऐसे, आ, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, तो इसका भी उत्तर जो है बारह हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रपति संसद में अधिक से अधिक कितने एंग्लो इंडियन सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? दो को, बारह को, दस को। यहाँ सदस्यों की संख्या अनिश्चित रखी गई है और इस संबंध में निर्णय मंत्रिपरिषद द्वारा लिया जाता है। भारत का राष्ट्रपति संसद में अधिक से अधिक कितने एंग्लो इंडियन सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो वो कर सकता है कितने को? दो को। कितने को? दो को कर सकता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन है, कानूनी तौर पर युद्ध की घोषणा करने तथा शांति स्थापित करने का अधिकार किसे प्राप्त है? प्रधानमंत्री को, राष्ट्रपति को, मंत्रिपरिषद को या फिर संसद को? कानूनी तौर पर युद्ध की घोषणा करने तथा शांति स्थापित करने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो ये प्राप्त है हमारे राष्ट्रपति को। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा अवकाश प्राप्त करने की आयु क्या है? सत्तर साल, पचहत्तर साल, अस्सी साल या फिर अवकाश प्राप्त करने की आयु की कोई सीमा नहीं है।
तो इस क्वेश्चन का जो है सही उत्तर हो जाएगा अवकाश प्राप्त करने की आयु की कोई सीमा नहीं है। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, यदि राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति दोनों ही उपलब्ध नहीं हो तो राष्ट्रपति के पद से संबंधित कर्तव्य को कर्तव्य को कौन निभा सकता है? कौन निभाता है? लोकसभा का अध्यक्ष निभाता है, या फिर भारत का मुख्य न्यायाधीश, या फिर संघीय लोकसभा का सभापति, या प्रधानमंत्री। मान लिया जाए राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों ही अनुपस्थित है तो राष्ट्रपति के पद से संबंधित कर्तव्य कौन निभाएगा? तो ये निभाया जाएगा भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा। किसके द्वारा? भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा निभाया जाएगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि मृत्यु मृत्यु अथवा त्यागपत्र के कारण राष्ट्रपति पद रिक्त होने पर उपराष्ट्रपति के पद से संबंधित कार्यों को, ऑप्शन है कि राष्ट्रपति की शेष अवधि के लिए निभाता है, अवधि अधिक से अधिक चार माह तक निभाता है, अधिक से अधिक छः माह तक निभाता है, या फिर अधिक से अधिक एक वर्ष के लिए निभाता है। मृत्यु अथवा त्यागपत्र के कारण राष्ट्रपति पद रिक्त होने पर उपराष्ट्रपति के पद से संबंधित कार्य को जो है वो अधिक से अधिक छः माह तक निभाता है। यानी उपराष्ट्रपति के द्वारा जो है वो राष्ट्रपति के पद के लिए जो है जो रहते हैं तो वो जो है छः माह तक निभाते हैं राष्ट्रपति के पद को। कौन? उपराष्ट्रपति। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी उस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, भारतीय गणराज्य का दूसरा राष्ट्रपति कौन था? Doctor Rajendra Prasad, Shri V V Giri, doctor S Radhakrishnan, doctor Zakir Hussain. कौन थे हमारे दूसरे राष्ट्रपति? तो वो थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन। कौन थे? डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष है, जो ऑप्शन है उसकी निर्वाचन स्थिति से प्रारंभ होता है, या फिर उसके पद ग्रहण करने की तिथि से प्रारंभ होता है, या फिर संसद द्वारा निर्धारित तिथि से प्रारंभ होता है, या फिर चुनाव आयोग द्वारा घोषित तिथि से प्रारंभ होता है। राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष है, जो किससे शुरुआत होता है?
तो उसके पद ग्रहण करने की तिथि से प्रारंभ होता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन, राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार के नाम का प्रस्ताव। ऑप्शन है कम से कम पचास नागरिकों द्वारा किया जाता है, निर्वाचन मंडल के किन्हीं पाँच सदस्यों द्वारा किया जाता है। अगला ऑप्शन है संसद के किन्हीं दस सदस्यों द्वारा किया जाता है, या फिर निर्वाचन मंडल के पचास सदस्यों द्वारा किया जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा निर्वाचन मंडल के पचास सदस्यों द्वारा किया जाता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन है। आगे क्वेश्चन कह रहा है भारत का राष्ट्रपति, देखिए ऑप्शन है कि संसद के दोनों सदनों द्वारा सामूहिक बैठक में निर्वाचित किया जाता है। ऑप्शन बी है जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया जाता है राष्ट्रपति को। ऑप्शन सी है कि भारत का राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचन मंडल द्वारा किया जाता है जिसमें संसद व सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य सम्मिलित होते हैं। ऑप्शन डी है कि भारत का राष्ट्रपति का चुनाव लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा किया जाता है। तो भारत के राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचन मंडल द्वारा किया जाता है जिसमें संसद व सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य सम्मिलित होते हैं। यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन है संविधान केंद्र सरकार की समस्त कार्यकारिणी शक्ति राष्ट्रपति को प्रदान करता है, प्रधानमंत्री को प्रदान करता है, या मंत्रिपरिषद को प्रदान करता है, या फिर उपयुक्त सभी। तो संविधान केंद्र सरकार की समस्त शक्तियाँ जो है, समस्त कार्यकारिणी शक्ति जो है वो राष्ट्रपति को प्रदान करता है। किसको? राष्ट्रपति को प्रदान करता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। किस केस में सर्वोच्च न्यायालय ने मत व्यक्त किया कि मौलिक अधिकार तथा नीति निर्देशक सिद्धांत एक दूसरे के पूरक है तथा एक को दूसरे के लिए बलिदान करने की आवश्यकता नहीं है? कौन से केस में कहा? ऑप्शन ए है गोलकनाथ केस में, या केशवानंद भारती केस में, या मिनर्वा मिल केस में, या फिर उपरोक्त सभी में।
क्वेश्चन देख लीजिए एक बार फिर से, किस केस में सर्वोच्च न्यायालय ने मत व्यक्त किया कि मौलिक अधिकार तथा नीति निर्देशक सिद्धांत एक दूसरे के पूरक है तथा एक को दूसरे के लिए बलिदान करने की आवश्यकता नहीं है? किस केस में कहा गया था? तो ये कहा गया था मिनर्वा मिल केस में कहा गया था। किस केस में? मिनर्वा मिल केस में कहा गया था। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी में जो है मिनर्वा मिल केस जो है ये हमारा क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है, निम्न में से कौन सा नीति निर्देशक सिद्धांत मूल संविधान का भाग नहीं था तथा बाद में संशोधनों द्वारा संविधान में व्यक्त सम्मिलित किया गया? ऑप्शन है कि व्यक्तियों तथा समूहों के बीच आय, प्रतिष्ठा, सुविधाओं और अवसरों की असमानताओं को कम करना। ऑप्शन बी है कि वातावरण को संरक्षण देना, उसे सुधारने का प्रयास करना तथा जंगलों व वन्य जीव की सुरक्षा रक्षा करना। ऑप्शन सी है उद्योगों के प्रबंधीकरण में काम करने वालों को भाग लेने की अधिकार, या फिर उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन सा नीति निर्देशक सिद्धांत मूल संविधान का भाग नहीं था, इसे बाद में संविधान संशोधन के द्वारा इसमें जोड़ा गया है? तो इस सभी को जो है जोड़ा गया है, यानी तीनों को है बाद में संशोधन संशोधन के द्वारा इसमें जोड़ा गया है मूल कर्तव्य में, यानी नीति निर्देशक सिद्धांत में मूल संविधान का भाग नहीं था, यानी नीति निर्देशक सिद्धांत में इसे जोड़ा गया है। किसको किसको? कि व्यक्ति तथा समूह के बीच आय, प्रतिष्ठा, सुविधाओं और अवसरों की असमानताओं को कम करना, ये इसको भी जोड़ा गया है। पर्यावरण को संरक्षण देना देना उसे उसे जो है सुधारने का प्रयास करना तथा जंगलों व वन्यजीव की सुरक्षा करना, इसको भी जोड़ा गया है। और उद्योगों के प्रबंधीकरण में काम करने वालों के भाग लेने का अधिकार, इसको भी जोड़ा गया है। तो हमारा क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन है, निम्न नीति निर्देशक सिद्धांतों में कौन सा सिद्धांत उदारवादी सिद्धांतों पर आधारित नहीं है? क्वेश्चन पूछा आधारित नहीं है। ऑप्शन देख लीजिए क्या न्यायपालिका तथा कार्यपालिका का पृथक्करण। ऑप्शन बी है न्याय समस्त देश के लिए एक समान सिविल संहिता प्रदान करना। ऑप्शन सी है कलात्मक तथा ऐतिहासिक महत्व के संस्थाओं संस्थानों व स्मारकों की रक्षा करना। ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई भी गलत नहीं है। तो इसमें से कौन सा जो है विचारवादी सिद्धांत पर आधारित नहीं है?
पहला कारण न्यायपालिका तथा कार्यपालिका का पृथक्करण, ये विचारधारा पर आधारित है, ये ऑप्शन गलत हो गया। समस्त देश के लिए एक समान सिविल संहिता का प्रदान करना, ये भी विचारधारा, ये उदारवादी विचारधारा पर आधारित है, तो ये भी गलत हो गया। कलात्मक तथा ऐतिहासिक महत्व के संस्थाओं व स्मारकों की रक्षा करना, तो ये भी हमारा उदारवादी का जो सिद्धांत है, यहाँ पूछा उदारवादी, उदारवादी सिद्धांत पर आधारित नहीं है, तो ये भी क्वेश्चन जो ऑप्शन है ये गलत हो गया। तो हमारा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी जो है सही हो जाएगा, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में।